अक्सर बच्चों को घर का खाना पसंद नहीं होता है, उन्हें पसंद होता है तो maggi, noodles या pasta, यही सब उन्हें चाहिए होता है। लेकिन ये सब हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। तो इन्हीं सबको सोचते हुए मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ atta noodles की रेसिपी, जो कि हम बनाएंगे घर पे, वो भी बिना मशीन के, जो कि खाने में होंगे टेस्टी और साथ के साथ हेल्दी भी होंगे और बच्चों को खाने में भी मज़ा आएगा। तो इसके लिए क्या करा मैंने, यहाँ पे एक कटोरी लिया है आटा, वो भी गेहूं का, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया और उसके बाद नमक को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। फिर यहाँ पे ना थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे आटे में और यहाँ पे एक डो बना लेंगे। जिस तरीके से हम रोटी के लिए डो बनाते हैं उतना ही यहाँ पे सॉफ्ट डो बनाना है। अगर आपके पास गूँथा हुआ आटा रखा हुआ है तो आप उसके भी आटे वाले noodles बना सकते हैं आसानी से। कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। फ्रेंड, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यहाँ पे मैंने आटे का डो लगा लिया है तो 10 मिनट के लिए आटे को ढक के रख देंगे और 10 मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे और फिर से ना यहाँ पे आटे को एक बार गूँथ लेंगे ताकि जो आटा है वो एकदम सॉफ्ट हो जाए। और गूँथने के बाद यहाँ पे आटे के दो हिस्से कर लेंगे, यानी कि यहाँ पे लोई बनानी है। तो जो लोई है वो थोड़ी बड़ी ही बनाए, रोटी के बराबर नहीं बनानी है। और लोई बनाने के बाद क्या करना है, थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और उसके बाद इसे बेल लेंगे। तो जितना हम रोटी के लिए बेलते हैं पतला, उतना ही पतला यहाँ पे रोटी को बेलना है। अगर आपके पास गूँथा हुआ आटा है तो आप गूँथे हुए आटे से डायरेक्ट आप रोटी को बेल सकते हैं। अगर उसमें नमक नहीं डला है तो कोई बात नहीं, वो नमक तो बाद में भी डल जाएगा। फ्रेंड, घर पे बनी हुई atta noodles अगर आप एक बार खाएंगे ना तो यकीनन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और हर बार आप बच्चों को यही बना के देंगे, क्योंकि बाहर का जो noodles होते हैं उसमें मैक्सिमम मैदा ही होता है, जो कि हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो मेरे कहने पे एक बार आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रोटी को मैंने बेल लिया है बड़ा, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे और रोटी को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे चाकू की मदद से एकदम पतली पतली जो है स्ट्रिप काटनी है, क्योंकि noodles बना रहे हैं और noodles जब तक लंबे स्टिकी ना हो तो मज़ा नहीं आता है। तो इसलिए इस तरीके से हम आटे के जो है स्टिक बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक आटे की जो स्टिक है वो मैंने उठा ली है और उसके बाद ना आटे की स्टिक को इस तरीके से खोल देंगे। तो ये बन गया हमारे आटे का noodles, वो भी बिना मशीन के। मशीन तो हर किसी के घर में नहीं मिलेगी ना, तो इसलिए इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसी तरीके से आटे की जो स्टिक है इसे काटते रहेंगे और इस तरीके से इन्हें खोल लेंगे। सूखा आटा इसलिए लगाया था ताकि जो स्टिक है वो आपस में चिपके ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे जो noodles हैं वो मैंने खोल लिए हैं। तो अब करते हैं noodles बनाने की तैयारी।
वो भी घर के तरीके से। तो यहाँ पे मैंने पानी गर्म करने के लिए ऑलरेडी रखा हुआ था गैस पे और इसमें एक चम्मच तेल डाला है और उसके बाद इन noodles को पानी में डाल देंगे और दो मिनट के लिए उबाल आने तक इन noodles को पका लेंगे। अगर आप डायरेक्ट गुथे हुए आटे से बना रहे हैं तो इस टाइम पे आप पानी में थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं और दो मिनट के लिए ना हाई फ्लेम पे यहाँ पे noodles को हम पका लेंगे और पकाने के बाद इन्हें छन्नी से निकाल लेंगे, यानी कि noodles का जो पानी है वो सारा का सारा ड्रेन करना है। तो इसके लिए मैं noodles को डायरेक्ट ठंडे पानी में डाल रही हूँ और उसके बाद पानी को ड्रेन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी noodles को निकाल लिया है। इस तरीके से noodles को ठंडे पानी में डालने से क्या होता है कि ये noodles ना आप थोड़ी देर बाद भी बना सकते हैं। तो उसके बाद क्या करा, सेम कढ़ाई में मैंने तेल डाला। उसके बाद यहाँ पे तेल गर्म होते ही मैंने जीरा डाला और साथ में एक कटी हुई हरी मिर्च और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन। साथ में ही यहाँ पे एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे जो कि मैंने लंबे में काट रखा है और उसके बाद यहाँ पे प्याज को एक मिनट के लिए पका लेंगे। यहाँ पे सिर्फ प्याज को सॉफ्ट करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। और जब एक मिनट हो जाए तो उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है आधी कटी हुई शिमला मिर्च जो कि मैंने बारीक काट रखी है। तो शिमला मिर्च को भी यहाँ पे एक मिनट के लिए प्याज के साथ पका लेंगे ताकि जो शिमला मिर्च है वो थोड़े सॉफ्ट हो जाए। noodles बनाने के लिए आप अपनी पसंद के अनुसार यहाँ पे वेजीज को डाल सकते हैं। और जब शिमला मिर्च पक गया था एक मिनट के लिए तो उसके बाद मैंने यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ टमाटर लिया था, उसकी प्योरी डाली है। और साथ में ही यहाँ पे ना नॉर्मल जो घर के मसाले होते हैं, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार थोड़ा सा यहाँ पे डाला है गरम मसाला। मैं यहाँ पे जो noodles बना रही हूँ ना एकदम सिंपल तरीके से बना रही हूँ जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। साथ ही यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक चम्मच के करीब टमाटो केचप। मैं यहाँ पे सोया सॉस और विनेगर का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन सिंपल इस तरीके से ये atta noodles बनाएंगे तो आपको ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो बस यहाँ पे चम्मच की मदद से noodles को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो noodles हैं वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और बन चुके हैं। तो गैस का फ्लेम बंद करते हैं और noodles को सर्व करते हैं। फ्रेंड, एक बार आप अपने बच्चों को इस तरीके से noodles बना के ज़रूर खिलाइएगा, उन्हें बहुत पसंद आएंगे और हर बार आपसे ऐसे ही noodles बनवाएंगे। I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड बाय बाय, फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।